हलो दोस्तों मेरा नायम है मुहम्मद कैसर और आप देख रहा हैं Study Channel इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको TZT Art यानी TZT कला का फॉर्म भरके दिखाऊंगा बहुत सारे छात्रों को इसमें confusion है कि कैसे फॉर्म भरना है और योगिता को लेकर विशेस कर काफी confusion है सबसे ज़्यादा यदि किसी विशे में confusion है योगिता को लेकर तो वो है TZT Art मैं यहाँ पर registration आपको करके दिखाऊंगा और योगिता भी हम लोग साथ ही साथ देखेंगे ताकि आपको फॉर्म भरने में कोई समस्या ना आए TZT Art में पहली चीज़ दोस्तों की B8 की आवशकता नहीं है ये तो सबको अब तक जानकारी हो ही गई है देख सकते हैं हमारा फॉर्म यहाँ पर खुल गया है फॉर्म जैसे आप खोले हैं आप यहाँ पर एक बार जरूर देखें कि TZT Art लिखा है या नहीं जिस भी विषय के लिए आवेधन कर रहे हैं वो चीज़ आप यहाँ पर देख लहे हैं ताकि क्लियर हो जाए कि आप सही विषय के लिए आवेधन कर रहे हैं यहाँ पर जो detail भरनी है वो बिलकुल basic है आपका नाम है फादर ने, मदर ने, बेट वबर्त वगर है और फॉर्म कैसे भरना है इस पर मैंने अल्रेडी एक वीडियो बनाया हुआ है बिल्कुल डिटेल में सुरू से लेकर लाज तब फोटो, साइन, अपलोड, फी, पेमेंट सब कुछ मैंने बताया हुआ है तो उस वीडियो को आप चाहन दो देख सकते हैं, यह बेसिक वाली जानकारी आपको सब कुछ वहाँ पर मिल जाएगी यहाँ पर हम लोग बात करेंगे, आर्ट के लिए आपको कैसे कैसे फॉर्म भरना है तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना academic qualification फिल करना है academic qualification में आपको यहाँ पर अपने 10th की पूरी details फिल करनी है फिर अपने 12th की पूरी details फिल करनी है जो नॉर्मली आपने 10th किया था, उसके बाद अपने 12th किया था तो वो दोनों details आप यहाँ पर fill कर देंगे अब बढ़ेंगे आगे और essential qualification में आएंगे जहाँ पर छात्रों को confusion होता है essential qualification में यहाँ पर देखिए सबसे पहले चीज यह लिखी गई है कि आपका यदि art master training certificate है यदि आपने यह course किया है जिसे पहले कहा जाता था drawing teacher certificate यदि आपके पास यह वाला certificate है तो आपको यहाँ पर yes पर click कर देना है और आपको अपने art master teacher certificate की details यहाँ पर भरनी है यादि कि आपने किस state से यह course किया था कौन सा university था passing year जो भी यहाँ पर details मांगी जा रही है आप सब कुछ इसमें fill कर देंगे अब यहाँ पर दूसरी condition क्या है कि यहाँ आपके पास यह वाली certificate नहीं है इसके equivalent कोई certificate है जो की board ने मान किया है तो ऐसे condition में आपको equivalent पर click करना है ध्यान दिजिएगा यहाँ पर बहुत सरचात्र गल्दी कर रहे हैं आपके पास यह वाला certificate है तो आप equivalent पर बिल्कुल भी click नहीं करेंगे आप सीधे यहाँ पर yes करेंगे और उसके details को यहाँ पर fill कर देंगे ऐसे condition में यदि आपके पास यह वाला certificate नहीं है तब जाकर आप equivalent पर click करेंगे यहाँ पर equivalent qualification select करेंगे और उसके बाद आजाएगा एक नया option please select का इस पर click करेंगे तो जो जो equivalent में courses मान किये गए हैं वो सब कुछ यहाँ पर दिख जाएगा काफी जादा यहाँ पर courses आपको देखने को मिलेंगे यदि आपने दोस्तों बारहवी में अपने technical art पढ़ा है तो जो सबसे last वाला option है इस पर आप click करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं लिखा किया है उत्तर प्रदेश सेकेंडरी एजुकेशन काउंसल इंटरमीड एग्जामनेशन वे टेकनिकल आर्ट तो टेकनिकल आर्ट जिन्होंने पढ़ा है 12 में उनको last वाले option पर click करना है और आपको अपने 12 की पूरी detail से यहाँ पर भरनी है क्योंकि आपने यहाँ पर वही select किया है यदि आपने पहली बार जब 12 पढ़ा था उसी में technical art भी पढ़ा था तो आप अपने 12 की detail ही यहाँ पर fill करेंगे और यदि आपने एक विशे के रूप में बार में technical art किया है तो ऐसे condition में आप अपने single subject वाले का details से यहाँ पर fill करेंगे दोस्तों यदि आप चीजों को ध्यान देंगे बारिकी से समझेंगे तो form में गलती नहीं होगी आप खुद ही समझ पाएंगे आप इतने पढ़े लिखे educated है जैसा आप यहाँ पर चीजों को select करेंगे उसी की details हमें यहाँ पर सामने भरनी है तो यह चीज अब आप इतना समझ गए होंगे तो 12 में technical art वाले कैसे form बरेंगे आप अब समझ गए इसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा graduation के बारे में कि आपने graduation किया है की नहीं किया है तो TCT से यह आप आवेजन कर रहे हैं तो graduation जरूरी है किसी भी विसे के लिए तो इस condition में आपको यहाँ पर reverse करना ही होगा graduation आपका किसी भी विश्य से हो सकता, इसमें कोई foundation नहीं है, और यहाँ पर आपको अपने graduation की details fill कर देनी है, और यदि आपने 12th में technical art नहीं पढ़ा है, लेकिन 10th में यदि आपने technical art पढ़ा है, तो ऐसे condition में दोस्तों एक बड़ी list यहाँ पर है, जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे high school examination में technical art and तो high school में technical art के साथ कुछ नकुछ extra चीज़ें जरूर मांगी गई है, जैसे कि देखेंगे high school में technical art इसके साथ आपका चाहिए होगा be it drawing से या painting से, तो यदि आपके पास यह वाला eligibility है, तो आप इस पर क्लिक करके आपको उसकी details यहाँ पर सामने भर देनी है, उसे के साथ देख लिए high school के साथ क्या क्या combination है, तो high school technical art और Bombay intermediate grade drawing examination या फिर high school technical art के साथ Bombay third grade art teacher school examination, फिर यहाँ पर है high school technical art के साथ कलकता final drawing teacher ship examination या फिर high school technical art के साथ और certificate of state drawing and handicraft center या फिर high school में technical art और fine art diploma of color, भवन, शान्ती, निकेतन और last है high school में technical art और इसी के साथ है teacher senior certificate examination of myo school of art लाहौर, तो यह सारी चीज़ें है, high school में technical art के साथ कुछ न कुछ आपको extra चीज़ें करनी ही पड़ती है और graduation तो compulsory है ही है देख लेते हैं हम लोग notification को भी ताकि कोई confusion ना हो कला का योगता आप देख सकते हैं, B8 वाला यहाँ पर हिसा खाली है इसको लेकर आप से और रहिएगा, यहाँ पर जो चीज़ें दी गई है अधिमानी अर्था के लिए हैं यह अनिवार सेक्षी करता नहीं है तो यहाँ पर देखिए जो सबसे पहले eligibility है इसमें यही लिखा गया है राजकी कला और शिल्फ विद्याला लखनव का आठ master training certificate फॉर्म भरते समय जो सबसे पहले यहाँ पर लिखा गया था वही चीज लिखा गया है तो यह वाले eligibility है तो आप equivalent पर क्लिक न करके यहाँ पर क्लिक करके इसकी डिटेल्स आप यहाँ पर फिल कर देंगे यदि पहला वाला combination नहीं है तो second है कि 12 में आपने पढ़ा है प्राविधी कला याने टेक्निकल आर्ट तो उस condition में आप इससे eligible हो जाएंगे जो सबसे last में था equivalent में जो उन्हें आपको दिखाया ही और high school वाला आप देख सकते हैं condition यादि आपने 10 में पढ़ा है प्राविधी कला तो इसके साथ इतनी सारी चीज़े हैं इन में से कोई नो कोई एक आपके पास होना चाहिए और इसके बारे में भी मैंने आपको form में दिखा दिया इतनी सारी चीज़ें दिया आप समझ गए हैं तो बढ़ते हैं आगे और जहां पर बहुत सारे लोगों को confusion है वो confusion भी हम लोग यहां पर दूर कर देते हैं फिमेल्स को भी काफे जादा confusion है कि वो कैसे eligible होंगी क्या उनके लिए eligibility है तो यहां पर दोस्तों टिपड़ी पढ़िए टिपड़ी में सारी चीज़ें असपस्ट हो जाएंगे टिपड़ी में पहली टिपड़ी क्या है अब टिपड़ी को ही लोग सही तरीके से नहीं समझ लिखा गया है उपरियुक्त दो के अंतरगत उपरियुक्त एक और दो के अंतरगत नहीं तिपड़ी नंबर एक में लिखा गया है उपरियुक्त दो के अंतरगत intermediate परिक्षा पास करना होगा उपरियुक्त दो यानि जो दूसरा वाला यहां पर लिखा गया है इसके तरकी प्रावेधी कला के ज्यान का प्रमाडपत्र सुईकार किया जा सकता है यदि आपके पास है तो तो यदि आपके पास 12 में प्रावेधी कला है तब तो कोई तिकत देने है लेकिन नहीं है और आपके पास कोई सर्डिफिकेट इसके समकष है यानि की बाद मेरी आपने सि तिकनिकल आर्ट दिया है तो वो भी मानने होगा वो चीज़ यहां पर समझाई गई है और आगे एक लाइन लिखा गया है कि बालिकाओं की संस्था के अध्यापकों को प्रावेदी कला की योगिता से छूट दी जाएगी तो यहां पर सबसे पहली चीज़ यह है कि सभी बाल को बिल्कुल चूट नहीं है महिलाएं यदि बालक वर्ग से आवेदन करती है तो उनको भी नहीं चूट होगा बालिकाओं यदि बालिका संस्था से आवेदन करती है तो उन्हें प्रावेदी कला की योगिता से छूट दी जाएगी यह आप समझ लीजिए यानि कि उनका प्रावेदी कला नहीं है कोई सामान ने भी कला है तो भी उनका चल जाएगा यहां से बाकी जो योगताएं हैं वो कंप्लेट होनी जाहिए सेम ऐसे ही टिपड़ी नंबर दो में लिखा गया है कि उपरियुक तीन के अंतरगत हाई स्कूल परिक्षा पास करना अनिवार है उपरियुक तीन क्या था जो यह वाला है कि हाई स्कूल में प्रावेदी कला होना चाहिए तो हाई स्कूल तो पास होंगे ही तभी तो प्रावेदी कला उसमें होगी तो उपरियुक तीन के अंतरगत हाई स्कूल परिच्छा पास करना अनिवार होगा परंतु यदि उस पर तो वो भी eligible होगा उसके साथ जो ये combinations हैं ये आपके पास होने चाहिए यहां पर भी बालिकाओं की संस्था में अध्यापक को प्राविदी कला की युगता से छूट मिलेगा और सबसे important note यहां पर है इसमें लिखा गया है कि सहाइक अध्यापक के लिए सनातक का उपाद ही हो शक सुबहा नहीं है फॉर्म में भी देख सकते हैं दोस्तों यहां पर क्लिरली दिखा गया है note में कि teachers of girls institution will be exempted from the qualification of technical art तो girls institution की जो teachers होंगी उन्हें टेकनिकल आर्ट की योगता से छूट दिया जाएगा तो इतनी सारी सीज़ें अब आप समझ गए थार्ड नमबर पे है high school पूल एक्जामनेशन टेकनिकल आर्ट था तो उसके डिटल्स आपको यहां पर फिल करनी है यदि आपके बास नहीं है तो आप इसे नो भी कर सकते हैं पूरे दरह से ऑप्शनल है उपर वाले दोनों आपके मेंडेटरी थे इसके बीना तो आप फॉर्म भरी नहीं सकते ले इसके आगे आपको वीडियो मिल जाएगा कोई भी समस्य आपको नहीं आएगी फोटो साइन वगारे सब कुछ मैंने बताया हुआ है डिटेल में कैसे कैसे बनाना है और अप्लोड करना इसके लावा किसी और भी सेकति आप देखना चाहते हैं वीडियो फॉर्म भरने का ट थैंक्स ओर वाचिंग।